Sushruta samhita sutrasthan 33 chapter अवारणीयम अध्यायम, 34 चैप्टर युक्तसेनियम अध्यायम और 35 चैप्टर आतुरोपक्रमणीयम अध्यायम। इन तीन अध्याय के multiple-choice questions को हम इस वीडियो में सॉल्व करने वाले हैं। तो आइए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। सुश्रुत संहिता के अनुसार अष्टौ महागद में समाविष्ट नहीं है अर्श, गुल्म, भगंदर और अश्मरी। Sushruta samhita sutrasthan 33 Avaraniya Adhyaya में अष्टौ दुचिकित्स्य महागद बताए गए हैं। उसमें वातव्याधि, प्रमेह, कुष्ठ, अर्श, भगंदर, अश्मरी, मूढ़गर्भ और उदर, ये आठ महागद बताए गए हैं जो प्रकृति से प्रकृति से ही दुचिकित्स्य बताए गए हैं। तो उसमें गुल्म का समावेश नहीं होता है। B is the correct option. स्वभाव से दुचिकित्स्य महागद कितने हैं? बारह, आठ, चौदह, छः। तो अष्टौ महागद, अष्टौ एते प्रकृति एव दुचिकित्सा महागदः। तो स्वभाव से दुचिकित्सा अष्टौ महागद Sushruta samhita sutrasthan 33 चैप्टर में बताए गए हैं। B is the correct option. Sushruta Samhita में चिकित्सा चतुष्पाद का वर्णन कौन से अध्याय में किया है? विशिखानुप्रवेशनीय, हिताहितीय, युक्तसेनीय और आतुरोपक्रमणीय। चिकित्सा चतुष्पाद का उल्लेख युक्तसेनीय अध्याय में किया है। वर्णन 34 चैप्टर है सूत्रस्थान का युक्तसेनीय। C is the correct option. वैद्य, व्याधि उपसृष्ट, भेषज और परिचारक, यह डैश है। चिकित्सा चतुष्पाद, कर्म साधन हेतु दोनों और इनमें से कोई भी नहीं है। वैद्य, रोगी, भेषज और परिचारक एते पादः चिकित्साया कर्म साधन हेतवा, ये चिकित्सा के पाद है और कर्म साधन के हेतु भी बताए हैं, इनको कहा गया है। सो दोनों है, चिकित्सा चतुष्पाद और कर्म साधन हेतु। C is the correct option. निम्नलिखित गुणों में से कौन सा वैद्य का गुण नहीं है? स्वयं कृति, प्रत्युत्पन्नमति, द्रव्यवान और इनमें से कोई भी नहीं। तो स्वयं कृति और प्रत्युत्पन्नमति ये दोनों वैद्य के गुण है। द्रव्यवान ये आतुर का गुण बताया गया है, ये 34 चैप्टर सूत्र स्थान में बताया है। C is the correct option. द्रव्यवान ये वैद्य का गुण नहीं है, वो आतुर का या रोगी का गुण बताया गया है।
वैद्य वाक्यकृत और वैद्य वाक्यस्थ ये क्रमशः किसके गुण है? आतुर परिचारक, परिचारक आतुर, आतुर वैद्य, इनमें से कोई भी नहीं। वैद्य वाक्यकृत, वैद्य ने जो बताया उसके अनुसार करने वाला, और वैद्य वाक्यस्थ, वैद्य के वाक्य को आ, समझने वाला और उसके अनुसार आचरण करने वाला। सो एक कृति है और एक में आचरण करना है। सो वैद्य वाक्यकृत ये परिचारक का गुण है और वैद्य वाक्यस्थ ये आतुर का गुण है। सुश्रुत सूत्रस्थान चौंतीसवें अध्याय में, Yuktaseniya Adhyaya में ये चिकित्सा चतुष्पाद बताए गए हैं। आयुष्मान सत्ववान साध्यो द्रव्यवान आत्मवान अपि आस्तिको वैद्यवाक्यस्थो व्याधितः पाद उच्यते। वैद्यवाक्यस्थ, आस्तिक, द्रव्यवान, आत्मवान ये व्याधित या आतुर के गुण है। स्निग्धो अजुगुप्सु बलवान युक्तो व्याधित रक्षणे, अजुगुप्सु ये भी परिचारक का गुण है। वैद्य वाक्यकृत अश्रांतः पादः परिचर स्मृतः। वैद्य वाक्यकृत ये परिचारक है और वैद्य वाक्यस्थ ये आतुर का गुण है। B is the correct option. Acharya Sushruta के अनुसार पुरुषायाम पुरुष की लंबाई कितनी होती है? सौ अंगुल, 120 अंगुल, 110 अंगुल, 80 अंगुल। सुश्रुत संहिता सूत्रस्थान के 35 चैप्टर में Aturopakramaniya Adhyaya में ये प्रमाण दिए हुए, शरीर के विविध अंग प्रत्यंग के प्रमाण बताए गए। उसमें से पुरुषायाम पुरुष की लंबाई बताई है सविंशम अंगुल शतम, 120 अंगुल इतनी लंबाई या पुरुषायाम बताया है। B is the correct option. Acharya Sushruta के अनुसार कल्याणाभिनिवेश यह कौन से सार के व्यक्ति का लक्षण है? कल्याणाभिनिवेश दूसरों के कल्याण करने में उसको रुचि रहती है या रत रहता है, यह गुण कौन से सार का है? मज्जासार, शुक्रसार, सत्वसार और त्वक्सार। सो कल्याणाभिनिवेश यह सत्वसार का लक्षण बताया है। ये 35 चैप्टर में सार के लक्षण बताए हैं। स्मृति, भक्ति, प्रज्ञा, शौच, शौर्य उपेतम कल्याणाभिनिवेशम सत्वसारम विद्यात, ये सत्वसार के लक्षण बताए गए। Aturopakramaniya Adhyaya में वर्णन दिया हुआ है। C is the correct option. महानेत्र यह कौन से सार के व्यक्ति का लक्षण है? मज्जासार, शुक्रसार, सत्वसार और त्वक्सार। सो आंखें बड़ी हो, महानेत्र ये मज्जासार के व्यक्ति का लक्षण है। अकृशम उत्तम बलम स्निग्ध गंभीर स्वरम सौभाग्योपपन्नम महानेत्रम च मज्जा, ये मज्जासार व्यक्ति के लक्षण है। महानेत्र, अकृशम, उत्तम बलम।
अछिद्र गात्र यह कौन से सार के व्यक्ति का लक्षण है? मांससार, अस्थिसार, मेदसार और रक्तसार। अछिद्र गात्र ये मांससार के व्यक्ति का लक्षण है। अछिद्र गात्रम गूढ़ास्थि संधिम मांसोपचितम च मांसेन, ये इज द करेक्ट ऑप्शन। यह प्रागेव उत्पन्नो व्याधि अपूर्वरूपो अनुपद्रवस्य, ऐसे व्याधि को क्या कहते हैं? यह प्रागेव उत्पन्नो, जो व्याधि से पहले उत्पन्न होती है लेकिन पूर्व रूप भी नहीं है तथा उपद्रव भी नहीं है, ऐसे व्याधि को क्या कहते हैं? औपसर्गिक, प्राक्केवल, अन्य लक्षण और इनमें से कोई भी नहीं है। औपसर्गिक अध्याय में, सॉरी, आतुरोपक्रमणीय अध्याय में 35 चैप्टर में व्याधि के तीन प्रकार बताए गए हैं। उसमें प्राक्केवल, अन्य लक्षण और औपसर्गिक। औपसर्गिक उसमें प्राक्केवल के जो लक्षण बताए हैं, प्राक्केवलो नाम यह प्रागैव उत्पन्नो व्याधि, व्याधि से पहले उत्पन्न होने वाली, अपूर्व रूप हो, उसको पूर्व रूप भी नहीं कहते और अनुपद्रव से उपद्रव भी नहीं कहते। ऐसे जो व्याधि से पहले उत्पन्न होती है उसको अन्य सॉरी प्राक्केवल व्याधि कहा जाता है। B is the correct option. उपद्रव किसका पर्यायवाची शब्द है? औपसर्गिक रोग, प्राक्केवल, अन्य लक्षण, इनमें से कोई भी नहीं है। सो औपसर्गिक नाम यह पूर्वोत्पन्नम व्याधिम जघन्य काल जातो व्याधिर उपसृजति। व्याधि से पहले उत्पन्न होती है और व्याधि के का साथ भी रहती है। सतन मूल एवं उपद्रव संज्ञा, उस व्याधि का मूल है और उपद्रव नाम से जाना जाता है। सो औपसर्गिक रोग को उपद्रव भी कहते हैं। A is the correct option. पूर्व रूप किसका पर्याय है? औपसर्गिक, प्राक्केवल, अन्य लक्षण, इनमें से कोई भी नहीं है। सो तीसरा जो है अन्य लक्षण, जो अन्य लक्षणों नाम यो भविष्यत व्याधि ख्यापक, भविष्य में होने वाले व्याधि को दर्शाने वाला जो है उसको अन्य लक्षण कहा जाता है। सपूर्व रूप संज्ञा, उसको ही पूर्व रूप कहते हैं। C is the correct option. क्रियाकालम न हापयेत, यह सूत्र कौन से अध्याय में वर्णित है? सूत्रस्थान 20 व्रण प्रश्न अध्याय, 33 Avaraniya, 35 Aturopakramaniya, 39 संशोधन शमनीय। सो क्रियाकालम न हापयेत, क्रियाकाल में ही चिकित्सा करनी चाहिए, उसको पार होने नहीं देना है। ये आतुरोपक्रमणीय अध्याय में बताया गया है, 35 चैप्टर। वात, पित्त और कफ दोष के कारण अग्नि क्रमशः होती है। तीक्ष्ण, विषम, मंद, मंद तीक्ष्ण विषम, विषम तीक्ष्ण मंद, विषम मंद तीक्ष्ण। सो वात का, के कारण विषम अग्नि होती है, पित्त के कारण तीक्ष्ण और कफ के कारण मंद। C is the correct option. So ये भी थर्टी फाइव चैप्टर आतुरोपक्रमणीय बताया गया है। प्राग अभिहितो अग्नि अन्नस्य पाचका सचतुर्विधो भवति। दोषान अभिपन्न दोषान दोष अनभिपन्न एका विक्रियमानम आपन्न स्त्रिविधो भवति। विषमो वातेन तीक्ष्ण पित्तेन मंद श्लेष्मना चतुर्थ समः सर्वसाम्यादिति। सो ये C is the correct option. वात से विषम, पित्त से तीक्ष्ण और कफ से मंद। संवत्सर पराहा कौन सी अवस्था है? एक वर्ष तक क्षीरपा, क्षीरान्नाद, अन्नाद, इनमें से कोई भी नहीं है। तो ये जो तीन वय की अवस्था बताई गई, बाल, मध्य और वृद्ध, इनमें से बाल अवस्था के तीन प्रकार है। जो बाल्य है उसको तत्र ऊन षोडश वर्षीया, सोलह वर्षों तक उसको बाल कहा जाता है और उसके तीन प्रकार है, क्षीरप, क्षीरान्नाद और अन्नाद। संवत्सर परा क्षीरपा, एक साल तक उसको क्षीरप कहा जाता है। दो साल तक द्विसंवत्सर परा क्षीरान्नाद और उसके बाद में अन्नाद। तो यहाँ पर पूछा गया है संवत्सर परा यह कौन सी अवस्था है? क्षीरप is the correct option. वात पित्त रोग भूयिष्ठ जांगल अनूप साधारण, इनमें से कोई भी नहीं। देश के तीन प्रकार बताए गए इसी अध्याय में, जांगल, अनूप और साधारण। उसमें वात पित्त रोग भूयिष्ठ ये जांगल है और कफ वात भूयिष्ठ ये अनूप है। सो यहाँ पर वात पित्त रोग भूयिष्ठ है, जांगल देश है। ये is the correct option. So thank you very much friends. I hope so this video will be helpful for you. We will meet in the next video. Thank you once again.